नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। Bihar में गर्मी की मार कितनी तीव्र है इसका अंदाजा आपको जरूर होगा अगर आप सुबह के दस बजे के बाद घर से निकले होंगे, क्योंकि इस दौरान धूप की तपिश इतनी तेज होती है कि आपके पसीने तो निकलते ही हैं, साथ ही शरीर भी झुलसने लगता है। इस मौसम में लोगों के बीमार होने की संभावनाएं भी सबसे ज्यादा होती है, क्योंकि अक्सर लोग चाहे अनचाहे ठंडे गर्म का शिकार हो ही जाते हैं। चूंकि तापमान में लगातार वृद्धि देखने को मिल रही है, ऐसे में लोगों के लू की चपेट में आना आम बात है। ऐसे में अगर आप भी भीषण गर्मी का शिकार हो जाते हैं और लू की चपेट में आ जाते हैं तो आज का हमारा ये वीडियो आपके लिए बेहद ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको लू से बचने और लू लग जाने के बाद अपनाए जाने वाले उपायों के बारे में बताने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। गर्मी के बढ़ते असर के बीच लोगों को सलाह दी जाती है कि वो दोपहर के समय में खुले शरीर में धूप में ना निकले। अगर मजबूरन उन्हें जाना ही पड़ रहा है तो वो इस बात का ध्यान जरूर रखें कि धूप में वो अपना सिर ढक कर रख रहे हैं। आंखों पर सनग्लासेस का इस्तेमाल भी करें। साथ ही अगर हो सके तो जितना सफेद या फिर हल्के रंग के कॉटन कपड़े को ही पहने। निकलते समय छाता साथ में ले जाना ना भूलें। घर में भी कमरे के तापमान को कम रखें और घरों में हवा आती जाती रहे इसका भी ख्याल रखें। अचानक ठंडी से गर्म जगह पर जाने से परहेज करें। खासकर अगर आप ए सी में बैठे हुए हैं तो तुरंत ही धूप में ना निकले। खाने में भी बदलाव करें और कोशिश करें कि कच्चा प्याज अगर आपको सूट करता है तो उसको रोजाना खाएं। इसके साथ ही अधिक गर्मी के मौसम फल और फल का रस, दही, मट्ठा, जीरा छाछ, जलजीरा, लस्सी, आम का पन्ना पिए या फिर आम की चटनी तो जरूर खाएं। बेल का शरबत भी बेहद ही फायदेमंद होता है। नारियल पानी का भी उपयोग कर सकते हैं। गर्मी के मौसम में अधिक से अधिक पानी पिए, क्योंकि गर्मी के मौसम में खूब पसीना बहता है। ऐसे में अगर आप पर्याप्त पानी पीते रहेंगे तो आप डिहाइड्रेशन के शिकार नहीं होंगे। बुखार होने की परिस्थिति में खुली हवा में आराम करते रहें। अधिक बुखार होने पर बर्फ की पट्टी सिर पर रखें। इतना ही नहीं, जिस व्यक्ति को लू लग जाए तो उसके शरीर को दिन में चार से पांच बार गीले तौलिए से पोंछना चाहिए। इस दौरान चाय, कॉफी आदि गर्म पेय का सेवन अत्यंत कम कर दें। प्यास बुझाने के लिए नींबू के रस में मिट्टी के घड़े और सुराही के पानी का ही सेवन करें। इस दौरान बर्फ का पानी पीने से परहेज करें, क्योंकि इससे आपको लाभ के बजाय नुकसान ज्यादा हो सकता है। लू लगने की स्थिति में कैरी का पन्ना बेहद ही लाभदायक होता है। साथ ही जौ का आटा और पिसा हुआ प्याज मिलाकर शरीर पर लेप भी लगा सकते हैं। इससे आपको तुरंत ही राहत मिलेगी।
इस दौरान मरीज के तलवे पर लौकी घिसना भी फायदेमंद होता है। ये तो हो गई बचाव और इलाज की बात। अब आइए जानते हैं कि लू लगने के लक्षण और इसका खतरा क्या क्या होता है। तो हम आपको बता दें कि लू लगने वाले मरीजों को सिरदर्द, थकावट, तेज बुखार और बेहोशी इसके लक्षण हैं। लू लगने पर उल्टी और चक्कर भी आ सकता है और मांसपेशियों में ऐंठन भी हो सकती है। शारीरिक रूप से कमजोर लोग, छोटे बच्चों और हृदय रोगी को सावधानी बरतनी चाहिए। कोई भी लक्षण आने पर तुरंत ही डॉक्टर की सलाह लें। किसी ठंडी जगह पर ही रहें, खूब पानी पिए और बदन और कपड़ों को पानी से भिगोते रहें। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारे आज के इस वीडियो से कई सारी जानकारियां मिली होंगी। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।